पहाड पहाड़ी एरिया है थोड़ावा तो वही तो जगा है होड़ा है तो यहां करीपन कितने लोगों के पास सव्चालिना होगा? यहां करीपन पचात्तर परसेंट नहीं है, पचीस परसेंट लगभग किसी का अधूरा है, किसी का बना हुआ है, उसमें कुछ पूरे काम नहीं हुए उसमें भी. जैसे रात में भी आपको सव्चालि को जुरत पड़े, दो कहां जाते हैं आप, अब वहां ही जाते हैं साब, जहां भला जागा है, आप यहां फेली वारी लगा है तो रहातो जाते हैं नहीं सव्च पर reckless के लिए butूँ में नहीं है, नहीं है नहीं आदा हाने कूब में सव् पताने की नहीं बनवा रहे हैं, कुछ लोगन के बना है वो भी पूर नहीं है, कुछ लोगन के तो अभी एक भी कुछ नहीं हुगा। असवचालक हमको बहुत आपसापता है, क्योंकि रात में भी जाना आना पड़ता है, बच्चे हैं, मावाप से आने पूड़े हैं, उनको कहां लेके जाए, रात के समय है, गई सकरित सहावावे बीच में मेरा ही कुछ पेट गडवड हो गया था, तो मेरो को रात में कम से कम तो फिर मैं क्या करूं मेरा था मैं जा सकता रहा, तो चला गया, लेकिल भारी दिक्कत हुआ, उसी समय पानी वानी के मौसम भी रहाया भी, तो फिर क्या करें मुसीबत है तो जाना पड़ता है, साँचाले नहीं है तो, अपना का चाही थे, का चाही थे, अभी आप यह चा अपन निप्टी नहीं जाई, मौर कान पिरा लगत कहां जाई हम से आन मनाई, का करें? यह वीडियो की मद्धम से मैं यह दिखाना चाहता हूँ, कि गराम तकटपूर में साँचाले नहीं के कारण, कैसे लोग फुले में जाते हैं साँच के लिए? यहां सोचाले नहीं हैं मैं चाहता हूँ कि ग्राम तकतपुर में जो 135 घर हैं जिन्हों में सोचाले नहीं हैं उन्हों में अलग-अलग सोचाले बनवाई जाए यह सुब्धा ग्राम पंचायत करेगी मैं यह वीडियो देखने वाले सभी सोताओं से अपील करता हूँ कि ग्राम पंचायत खेरवखुर्द के सरपंच गरीब दास बैगा का मुबाईल नम्मर 97, 53, 76, 25, 47 पर कॉल करके दवाव बनाएं और हमारे यह ग्राम तकतपुर में सोचाले बनवाने में मदद करें मैं रामलाल बैगा गराम तकतपुर बिला करकेली जिला उमर यह मदद परदेश से इंडिया अनहाट के लिए